आप सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। आज हम जो गेहूं की जो फसल है उस पर चर्चा करेंगे। अभी जो 2023 में जनवरी माह में यह गेहूं की फसल में इल्ली काफ़ी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिल रही है। लगभग सभी फसलों में ही इल्ली बहुत ज़्यादा मात्रा में नुकसान पहुंचा रही है फसल को। तो यह इल्ली कौन-कौन सी इल्ली है और कहां पर यह जो पौधे को नुकसान पहुंचा रही है। तो यह तीन तरह की इल्ली है, काली इल्ली है, पीली इल्ली है और लाल इल्ली है। वीडियो में आप स्पष्ट देख सकते हैं कि जो इल्ली है वह बिल्कुल जो बाली निकलती गेहूं की यानी उम्बी वहीं पर जाकर बैठी है और जो उम्बी का जो डंठल है उसे काट रही है और गेहूं की जो बालियां हैं, जो दाने निकल रहे हैं, उनको यह खा रही है। अब जो पत्ते हैं वह भी कहीं-कहीं देखने को कटे हुए मिल रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो फसल को नुकसान पहुंचा रही है और बहुत ज़्यादा मात्रा में इल्ली आ चुकी है। तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे की जानकारी आपको प्राप्त हो जाए। और कमेंट में आप ज़रूर बताएं कि आपने कौन सी फसल लगाई है। अब हमें जो गेहूं में जो इल्ली है उस पर कंट्रोल कैसे करना है, तो उसके लिए आपको इमामेक्टिन पाँच परसेंट लेना है। इसका जो डोज है वह एक बीघे का पचास ग्राम है। यह सेम वाली दवाई है, इसका घोल घोल करना है और इसके साथ में कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड पचास परसेंट लेना है। यह जो इसका डोज है एक बीघे का दो सौ ग्राम, इसका भी घोल करना पड़ेगा आपको। दोनों का घोल करके आप टंकी में मिलाने के बाद आप इसका स्प्रे कर दें और जब दाने फली के अंदर जब आ जाए, उम्बी के अंदर जब आ जाए, तब उस टाइम पे आप पोटास का स्प्रे कर दें, जिससे फसल में जो भी कमी आई, उत्पादन में कमी आएगी वह पूर्ति हो जाए, जिससे आपका उत्पादन कम नहीं होगा और बहुत अच्छा उत्पादन आपको मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो में।